पहाड़ों से लेकर मैदान तक सर्दी का कहर, दो पश्चिम विक्षोभ के उत्तर भारत में प्रवेश करने की संभावनाएं। इस बार नए साल की शुरुआत कोहरे के आगोश में होने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। फिलहाल उत्तरी पाकिस्तान के ऊपर बने पश्चिम विक्षोभ के कारण देश के कई हिस्सों में ठंड का असर कम हुआ है। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक रात के तापमान में धीरे धीरे बढ़ोतरी का सिलसिला जारी रहेगा और कुछ दिनों तक ठंड से राहत मिलेगी। बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार 24 और 26 दिसंबर को भी पश्चिम विक्षोभ के उत्तर भारत में प्रवेश करने की संभावनाएं हैं। तीव्र आवृत्ति के इन सिस्टम के असर से उत्तर भारत के पहाड़ों पर जबरदस्त बर्फबारी होने के आसार हैं। इसके असर से मैदानी इलाकों में बारिश भी हो सकती है। उत्तराखंड में शीतलहर का प्रकोप जारी रहेगा। बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार पहाड़ से लेकर मैदान तक सर्द हवाएं का दौर जारी रहने की संभावना है। पंजाब में रविवार को इस सीजन में सबसे कम रहा था तापमान। इसके बाद रोजाना धूप खिली रहने के बावजूद शीतलहर के चलते नहीं मिल रही है ठंड से निजात। अब मौसम विभाग ने सप्ताह के अंत तक बारिश की संभावनाएं जताई हैं। बता दें कि हिमाचल प्रदेश में गुरुवार से मौसम में बदलाव आएगा। चार जिलों में कई स्थानों पर बर्फबारी व बारिश की जाती है। भोपाल स्थित मौसम केंद्र के मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक उत्तरी पाकिस्तान के ऊपर बना पश्चिमी विक्षोभ जैसे जम्मू कश्मीर व राजस्थान की ओर आएगा, इसके बाद मौसम और बदलेगा। इसके प्रभाव से 27 से 29 दिसंबर के बीच कई राज्यों में घने बादल छाने के साथ हल्की बारिश होने की संभावनाएं जताई जा रही है। जैसे ही यह पश्चिम विक्षोभ गुजरेगा, उसके बाद वर्ष के अंत में कोहरे के साथ ठंड का असर तेज हो जाएगा। पहाड़ी व बर्फीली इलाकों से आ रही सर्द पछुआ हवा के प्रभाव के कारण लगातार तापमान में गिरावट हो रही है। रविवार को भी राजधानी पटना के तापमान में सामान्य से चार डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। अगर तापमान की बात करें तो छः दशमलव सात डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। अधिकतम तापमान इक्कीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। प्रदेश के एक या दो जगहों पर हल्के से मध्य स्तर के कोहरे छाए रहने का पूर्वानुमान लगाया जा रहा है। तो इस बार ठंड बहुत ज़्यादा ही पड़ने वाली है और हल्की सी बारिश होने की भी संभावनाएं बढ़ रही है। नए साल की शुरुआत में कोहरा छाया रहेगा।